हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। जहां कल की वीडियो खत्म करी थी आज वहीं से शुरुआत करूंगा। कुछ आप लोगों के इनपुट्स भी मिले और कुछ चीज़ें और हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो मैं आपको बता देता हूँ एक एक करके सारी चीज़ें कैसी रहेंगी। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने ख़त्म किया था unprecedented times require unprecedented actions. ठीक है, जब कुछ नया हमारे साथ होता है तो हमें एक्शंस भी उस हिसाब से लेने पड़ते हैं। जो चीज़ें हमने पहले नहीं करी होती वो हमें करनी पड़ती हैं। राइट, कल SSC के आपने गाइडलाइंस देख ही ली थी। ठीक है, अब मैं आपको कुछ और चीज़ें बताऊंगा। आप में से ही काफ़ी लोगों के मुझे इनपुट्स मिले कमेंट सेक्शन में, उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो बना रहा हूँ, जिससे कि आपको और चीज़ें पता चलें कि बाकी एग्जाम्स में क्या चीज़ें चल रही हैं और क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं। सबसे पहले तो मैं उन लोगों को कहना चाहूँगा जो ये सोच रहे हैं कि एग्जाम को डिले कराया जाए, बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल गलत है। एग्जाम को डिले कराने का कोई मतलब नहीं बनता। हमें नहीं पता कोविड का खत्म होगा, सारी चीज़ें नहीं रोकी जा सकती। लोगों का रोजगार यहाँ पे रुका हुआ है, लोगों के घर में खाना सबसे ज़्यादा जरूरी है as compare to other things. तो एग्जाम होके रहेंगे। यूपीएससी के लिए काफ़ी लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में आवेदन भी किया था डिले करने के लिए, लेकिन वहाँ पे वो नहीं चला और आपके एग्जाम टाइमली ही हो गए सारे के सारे। तो जो ये सोच रहे हैं कि एग्जाम में और डिले मिल जाए तो वहाँ पे इस वीडियो को लीव कर सकते हैं। एग्जाम टाइमली होंगे और मैं सपोर्ट में हूँ पूरा कि एग्जाम टाइमली कंडक्ट होने चाहिए सारे के सारे, राइट, क्योंकि चीज़ों को ज़्यादा देर तक नहीं रोका जा सकता। अच्छा, कल मैंने आपको दिखाया था कि कैसे बिहार इलेक्शंस में जो गाइडलाइंस थी उसमें पॉइंट नंबर 21 में ये कहा गया था जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स हैं वो बाद में जाके वोट दे सकते हैं, उनके लिए एक प्रोविजन डाला हुआ है। लेकिन SSC में कहा है कि अगर आप कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हो, अगर आपको फीवर वगैरह है तो आप क्या कर सकते हो, आप एग्जाम में एंट्री नहीं अलाउ की जाएगी आपको, आप एग्जाम नहीं दे पाओगे। अच्छा, अगर यही चीज़ है तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म का मतलब क्या बनता है, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिर ले ही क्यों रहे हो? या तो आप प्रोविजन डालो कि आप सेल्फ डिक्लेरेशन दे रहे हो कि मैं कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हूँ, तो आप फॉर्म लेने के बाद उनका एग्जाम बाद में कंडक्ट कराओगे, वरना सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म का मतलब क्या बनता है? ठीक है, ये तो है नहीं कि बाद में आप ऐसा करोगे कि आप किसी ने एग्जाम दे लिया, बाद में पता चला वो पॉजिटिव है तो उसका कैंडिडेचर कैंसिल कर दोगे, ऐसा तो कुछ नहीं है। तो इसका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म का मेरे ख्याल से कोई मतलब बनता भी नहीं है। अगर दे रहे हो तो वो फालतू का टाइम बढ़ाने वाली बात है और कुछ नहीं है इसमें, क्योंकि अगर आप प्रोविजन नहीं दे रहे कि एग्जाम बाद में दिया जाए तो क्या फ़ायदा उसका। अच्छा, यहाँ पे टेम्परेचर रेंज हमने देखा था 99.14 डिग्री फ़ारेनहाइट, राइट, कि इससे ज़्यादा अगर आपका टेम्परेचर होगा तो एंट्री नहीं दी जाएगी। इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ और चीज़ें बताना चाहूँगा। Just give me a moment. अभी मैं गूगल सर्च कर रहा था और मैं देख रहा था कि ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर रेंज क्या रहता है, क्योंकि 98 पॉइंट समथिंग तो मेरे ख्याल से एवरेज ही होता है। तो मैंने वो चीज़ चेक करी और वहाँ पे मेरे पास जो रिजल्ट्स निकल के आए वो थोड़े चौंका देने वाले थे। जस्ट अ सेकेंड, या ये रहा। आप यहाँ पे देखोगे, मैंने कहा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर, हम ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर क्या होता है, यहाँ पे आता है 97 डिग्री फ़ारेनहाइट टू 99 डिग्री फ़ारेनहाइट। और यहाँ पे अगर आपका 99.14 भी हो रहा है तो आपको कैंसिल करने की बात की जा रही है। SSC में आपको भी पता है अगर आप सेंटर पे एक मिनट लेट पहुंचते हो तो आपको घुसने नहीं दिया जाता। अगर आपका टेम्परेचर इससे ज़्यादा चला गया तो प्रॉब्लम हो सकती है। और यहाँ पे देखो ये लास्ट टेम्परेचर है 99 या 99.14 है, ठीक है, फर्स्ट लिंक था। सेकंड लिंक पे देखोगे तो सेकंड लिंक पे भी आपका यहाँ पे दे रखा है 97.6 टू 99.6 तक चला जाता है एडल्ट बॉडी टेम्परेचर।
ये यहाँ पे लिखा है, मुझे नहीं पता कितनी सच्चाई है इसमें, लेकिन 99 तक मेरे ख्याल से नॉर्मल होता है, 98 पॉइंट समथिंग तो मेरा अभी भी होगा अगर मैं अभी अपना बॉडी टेम्परेचर चेक करूँगा। अच्छा, इससे मिलती जुलती गाइडलाइंस आपको दिखाता हूँ। अभी AFCAT एग्जाम भी होना है अक्टूबर में आपका, ठीक है, मुझे किसी ने भेजा AFCAT एग्जाम की गाइडलाइंस, तो यहाँ पे इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से चीज़ों को एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। जो इनकी गाइडलाइंस है काफ़ी ज़्यादा प्रॉपर है, SSC से काफ़ी बेटर गाइडलाइंस उन्होंने दी हैं। इन्होंने कहा है जो आपका टेम्परेचर होगा एंट्री पे चेक किया जाएगा थर्मल गन से कि आपका बॉडी टेम्परेचर कितना है, और यहाँ पे आप देखोगे 99.4 डिग्री दे रखा है इन्होंने, और जबकि SSC में है 99.14 डिग्री। यहाँ पे 0.26 डिग्री का फर्क आ गया, और ये भी एक बड़ा फर्क मान सकते हैं हम। 99.4 डिग्री से कम है तो आपको एंट्री मिल जाएगी, लेकिन SSC में 99.14 डिग्री दे रखा है। पहली चीज़ तो ये है। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा डिफरेंस आ गया कि वहाँ पे ज़्यादा टेम्परेचर को अलाउ किया जा रहा है, और हमने देखा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर ही हमारा 99 तक चला जाता है, तो उसमें तो एक डिग्री का फर्क आ गया, 0.1 डिग्री का, उससे ज़्यादा बढ़ते ही दिक्कत आ सकती है। एक चीज़ ये थी, और यहाँ पे इन्होंने बड़ा अच्छा दे रखा है, इफ द टेम्परेचर इससे अगर आपका ज़्यादा चला जाता है तो एक आपको एक आइसोलेशन एरिया में रखा जाएगा कुछ टाइम के लिए, ठीक है। फिर 20 मिनट के बाद दोबारा आपका टेम्परेचर चेक किया जाएगा। अगर 20 मिनट के बाद आपका टेम्परेचर नॉर्मल आ जाता है तो नॉर्मली आप पेपर दे पाओगे। अगर उसके बाद भी अगर आपका टेम्परेचर नॉर्मल नहीं आता, आप सस्पेक्टेड हो कि आपको कोविड नाइन्टीन हो सकता है, उसमें क्या होगा, आपको एग्जाम देने दिया जाएगा एक सेपरेट रूम के अंदर। आप प्रोविजन है यहाँ पे कि अगर कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव भी पाए गए या फिर अगर आपका टेम्परेचर ज़्यादा भी है तब भी आप एक सेपरेट रूम में जाके एग्जाम को दे सकते हो, ठीक है। डिक्लेरेशन फॉर्म भी है यहाँ पे वैसे, ठीक है। डिक्लेरेशन फॉर्म का मुझे नहीं पता AFCAT एग्जाम में कैसे कर रहे हैं, लेकिन मैंने कहा कि अगर आपका टेम्परेचर ज़्यादा है तो यहाँ पे अलाउ कर रहे हैं आपको सेपरेट रूम में एग्जाम देने के लिए, जो कि SSC में नहीं किया जा रहा और जो कि बैंकिंग के एग्जाम्स में आरआरबी में भी नहीं था। अच्छा, एक चीज़ और बता देता हूँ आपको यहाँ पे, ठीक है, AFCAT की इंस्ट्रक्शंस कभी पढ़ना आराम से, तो इन्होंने बहुत डिटेल में सारी चीज़ें बता रखी हैं, तो काफ़ी बेटर इनका इंस्ट्रक्शन सेट है एज कंपेयर टू SSC. यहाँ पे इन्होंने सैनिटाइजर का भी बता रखा है, SSC ने नहीं बताया सैनिटाइजर की बोतल कितने एमएल की आपको लेके जानी है। इसमें इन्होंने क्लियरली बता रखा है कि 50 एमएल की आपकी सैनिटाइजर की बोतल होनी चाहिए, जिससे कि कोई कंफ्यूजन ना रहे, कोई ज़्यादा बड़ी बड़ी बोतलें ना लेके आ जाए। तो थोड़ी चीज़ें क्लियर रखी है इन्होंने। पेन भी आपसे मंगाया, जबकि SSC में वहीं से मिल जाएगा, तो ये कोई बड़ी मेजर्स नहीं है, कोई बड़ी वो नहीं है, बट फिर भी। अच्छा, आगे बात करते हैं। कल वीडियो मैंने बनाई थी, उसमें एक ने कहा सर सब पैरासीटामोल 650 एम जी अपने पास रख लेना, ठीक है, एग्जाम से एक घंटे पहले पैरासीटामोल खा लेना, जिससे कि आपका बॉडी टेम्परेचर कम हो जाए। अच्छा, ये पैरासीटामोल कौन खाएगा? अगर आप बिल्कुल हेल्दी हो, पैरासीटामोल आपका असर करेगी क्या? आपका टेम्परेचर बॉडी का डाउन करेगी क्या पैरासीटामोल? बिल्कुल नहीं करेगी। पैरासीटामोल मेरे ख्याल से उसी पे काम करेगी अगर आपका बुखार है, अगर आपका 102 101 बुखार चल रहा है और उसके बाद पैरासीटामोल खाओगे तो वो एक आधे एक घंटे बाद असर करके आपका बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल ले जाएगी, 98 पॉइंट समथिंग कुछ ले जाएगी, राइट। इस तरह से काम करती है। क्या ये डेंजरस नहीं है हमारे लिए और ज़्यादा? क्या यहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स है वो पैरासीटामोल खा के एग्जाम देने जा रहे हैं तो इट इज़ मोर डेंजरस. जो गाइडलाइंस है ये हमारे लिए ज़्यादा खतरनाक है।
क्योंकि जो पॉजिटिव पेशेंट भी है वो भी एग्जाम देने चला जाएगा इस तरीके से तो पैरासीटामोल खा के। तो समझ रहे हो ये एक तरह से वायरस को और ज़्यादा स्प्रेड करेंगी इस तरह की गाइडलाइंस। इसमें चेंजेस की जरूरत है, जो पॉजिटिव पेशेंट है कम से कम वो अपना डिक्लेरेशन दे कि हाँ मैं पॉजिटिव हूँ और उनका अलग से एग्जाम ले लिया जाए, तो फिर ये सिचुएशन नहीं आएगी और स्प्रेड क्या होगा, कम होगा थोड़ा। बहुत सारे लोग असिम्प्टोमेटिक भी होते हैं, ठीक है, जो लोग असिम्प्टोमेटिक हैं उनका क्या करोगे, उनका कैसे पता लगाओगे, तो ये उनके साथ नाइंसाफी है जो सिम्प्टोमेटिक है। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। और एक का मेरे पास कमेंट भी आया, करण कुमार सिंह का, इन्होंने I B P S R R B का एग्जाम दिया होगा 20 सितंबर को। इन्होंने कहा कि सेंटर पे जिसका टेम्परेचर ज़्यादा था उन्हें ठंडा पानी पीने के बाद दोबारा मौका दिया गया। ये इन्होंने बताया एक पर्टिकुलर सेंटर पे ऐसा रहा होगा। तो यहाँ पे थोड़ा लाइट भी हो सकते हो आप, हो सकता है अगर आपका टेम्परेचर बढ़ा हुआ जाए तो आपको दोबारा मौका दे दिया जाए, कोई ऐसा नहीं है। और अंत में सभी को अंदर जाने दिया, इनका कहना ये है, ठीक है। अब ज़्यादा टेम्परेचर है तो भी अंत में जाने दिया जा रहा है, क्या ये सभी सेंटर्स में होगा या फिर पर्टिकुलर एक सेंटर की बात है क्योंकि इन्होंने एक सेंटर पे दिया होगा, तो इसे लाइटली भी ले सकते हो आप, हो सकता है कि आपको जाने दिया जाए, हो सकता है ना जाने दिया जाए, ठीक है। तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं करूंगा, तो एकदम मैं ये भी नहीं कह रहा कि आपको बहुत ज़्यादा इस चीज़ का प्रेशर लेना, हो सकता है आपके वहाँ पे जो इन्विजिलेटर हों, जो चेक कर रहे हो, वो आपको अलाउ कर दें थोड़ा सा, तो ऐसी चीज़ें भी पॉसिबल हैं, ठीक है। अगेन सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं, तो मेरे ख्याल से तो सबसे बेस्ट यही है, या तो आइसोलेशन रूम हो, आइसोलेशन रूम में अलग से जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स हैं जो डिक्लेरेशन दे रहे हैं कि मैं पॉजिटिव हूँ और मैं एग्जाम देना चाहता हूँ, उन्हें एग्जाम दे, देने दिया जाए एक आइसोलेशन रूम में अलग से, या फिर उनका एग्जाम जो पॉजिटिव का डिक्लेरेशन दे रहे हैं उनका बाद में एग्जाम ले लिया जाए, और जो उस टाइम पे जा रहे हैं जिनका टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा आ गया, जिन्हें खांसी जुकाम हो रहा है, तो उन्हें एक अलग से आइसोलेटेड रूम में उनका एग्जाम करा लिया जाए। तो ये चीज़ें पॉसिबल की जा सकती हैं एग्जाम डे के टाइम पे, वरना कुछ लोगों का बाद में भी एग्जाम कराया जा सकता है जो ये कह रहे हैं कि मैं पॉजिटिव हूँ और मैं एग्जाम देने की हालत में भी नहीं हूँ, ठीक है, उन लोगों का बाद में करवा लो एग्जाम। ये चीज़ भी पॉसिबल की जा सकती है। जब इतनी चीज़ें चल रही हैं यहाँ पे इंडिया में अभी भी 10 लाख से ज़्यादा प्रेजेंट ऐसे केसेस हैं जो पॉजिटिव हैं, और ये तो रिकॉर्ड में है, बिना रिकॉर्ड के कितने होंगे आप लोगों को भी पता है। तो कुछ ना कुछ एस्पिरेंट्स के लिए किया जा सकता है। अभी क्लैट एग्जामिनेशन की बात करें हम, इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है 29 सितंबर का, इसमें भी जो कैंडिडेट पॉजिटिव पाए गए थे, ठीक है, उसमें एक कैंडिडेट पॉजिटिव था, उसमें उन्हें एग्जाम देने दिया गया था एक सेपरेट आइसोलेशन रूम के अंदर। और सेम गाइडलाइंस अगर हम बात करें यहाँ पे एफकैट एग्जामिनेशन में भी है कि आपको एग्जाम देने दिया जाएगा। तो SSC और आरआरबी एग्जाम्स या जिसके अभी एग्जाम चल रहे हैं जिसकी गाइडलाइंस सिमिलर आई है हमारे पास कि आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, उनके लिए कुछ ना कुछ यहाँ पे जरूर होना चाहिए, ये मेरा मानना है। बाकी आप सभी लोग फ्री हो, अपनी राय रख सकते हो। अगर आपको लगता है कि कोई आपके लिए कुछ करेगा, इसमें नहीं करेगा कोई भी, ठीक है। अगर आपको लगता है इससे आपको समस्या है तो आपको ही कदम उठाने पड़ेंगे। कोई यहाँ पे आप लोगों के लिए ऐसा नहीं है कि सब अपना काम छोड़ के आएंगे, आपको देखना है यहाँ पे, ठीक है, आपको अपने लिए ही सोचना है। अगर आप इस मुद्दे को समझते हो कि ये इंपॉर्टेंट है तो ही लोग सीरियस होंगे, ठीक है। वरना मुझे क्या पड़ी है मैं इस मुद्दे पे बात करूं, ठीक है। मेरी क्लासेस चल रही है, मैं अपनी क्लासेस में बिजी हूँ, मैं भी बहुत मुश्किल से टाइम निकालता हूँ इन चीज़ों के लिए, ठीक है। यहाँ पे सोचा था मैंने यूट्यूब पे आपकी क्लासेस स्टार्ट कर दूंगा, अभी कल से शायद स्टार्ट भी हो जाएंगी, मैं आपको पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा। chsl के लिए कुछ इंपॉर्टेंट रिवीजन के टॉपिक्स करवा दूंगा, ठीक है। cgl मेंस के लिए भी कुछ वीडियो हो जाएंगी, तो वो भी स्टार्ट कर रहा हूँ मैं अपने चैनल पे, लेकिन मैं भी उसमें बिजी हूँ यार, राइट। तो आपको देखना है यहाँ पे कि एग्जाम आपके पास में है, ये गाइडलाइंस हैं, और ये खाली आपकी लिमिटेड नहीं है chsl tier 1 examination से। अगले महीने आपका cgl tier 2 examination भी तो होना है। क्या cgl tier 2 में भी सेम गाइडलाइंस होंगी या नहीं होंगी? ssc के सभी एग्जाम्स में सेम गाइडलाइंस होती हैं, आपको दिक्कत आ सकती है। फिर cgl tier 3 एग्जाम भी है उसका आपका 22 तारीख को, उसमें भी अगर आपको एंट्री में दिक्कत आई, सेम बुखार उखार हुआ या कुछ हुआ, आपको एंट्री नहीं दी गई फिर, और ये तो लास्ट स्टेजेस चल रही हैं, इतने टाइम से आप वेट कर रहे हो एग्जाम का, और लास्ट स्टेज में जाके आपको एंट्री ना मिले एग्जाम हॉल में, तो आप समझ सकते हो कितनी दिक्कत आपको हो सकती है। तो मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे सोच के चीज़ें बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। अच्छा, यहाँ पे अभी chsl एग्जामिनेशन पास में है 19 का, फिर cgl 2019 tier 2 tier 3 है। chsl 2018 की टाइपिंग में भी अगर सेम डिटेल्स आ गई, सेम गाइडलाइंस आ गई, जो अदर एग्जाम्स होने हैं उनका फिर क्या होगा। और इसमें बाद में अगर ऐसा हुआ बच्चे ज़्यादा डिस्ट्रेस हो गए इस चीज़ को लेके, जिसका फाइनल स्टेज में जाके रुक गया और वो सुप्रीम कोर्ट चला गया, फिर तो चीज़ें और खतरनाक हो सकती हैं हमारे लिए। अभी टाइम है, अगर अभी इसमें कुछ किया गया तो शायद चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी, सभी को इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, सभी एग्जाम्स दे पाएंगे, किसी को प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर बाद में कुछ होता है, ठीक है, अभी सब शांत बैठ जाते हैं, बाद में इस मुद्दे के ऊपर बात करेंगे बाकी लोग, तो फिर क्या होगा, डिले होंगे, ठीक है, और डिले हुआ तो सारी चीज़ें बिगड़ जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। जैसे यूएफएम का मुद्दा था, अगर जब ही जैसे ही यूएफएम हमने chsl में देखा तभी उसके लिए मुहिम नहीं उठाई थी हमने, अगर नहीं उठाई होती, उसके लिए ट्विटर कैंपेन से ssc को ग्रीवेंसेस ना डाली होती, ssc रिक्वेस्ट ना की होती, तो फिर क्या होता? केस तो आपको भी पता है, यूएफएम का भी केस हो गया था, अब वो निरस्त हो गया लास्ट में जाके। अगर वो तब ना होती, तब वो मुहिम ना उठाई जाती, तो ssc अभी तक उस पर रिस्पॉन्ड ही नहीं करता, और अब केस चलता सुप्रीम कोर्ट में, वो जाता एक दो साल लंबा खिंचता, ना ही chsl का रिवाइज रिजल्ट आपको मिलता, और cgl में फिर यूएफएम होता, ठीक है। तो कुछ चीज़ें हैं जो पहले गड़बड़ होने से पहले ही सही कर ली जाए तो सही रहता है। ऐसे ही अगर cgl 2018 की बात करूं, cgl 2018 में इसमें भी हो गया था, पेपर से पहले एक बार क्या हुआ था, जितने भी अच्छे रैंकर्स थे उनका एग्जाम एक दिन को डाल दिया था, 13 सितंबर को डाल दिया था, ठीक है। उसमें हमने ssc को इन्फॉर्म करा कि ऐसा ऐसा हो गया गलती से, सारे के सारे जो अच्छे कैंडिडेट्स हैं उनका एक दिन एग्जाम पड़ गया, जिसकी वजह से नॉर्मलाइजेशन में इस शिफ्ट का पेपर अपने आप आसान बन जाएगा। तो ssc ने रिशफलिंग करी थी तब भी, तब भी आपको क्या करा था, जो कैंडिडेट्स के थे एडमिट कार्ड स्टेटस रिवाइज करके भेजा था, जिससे कि कैंडिडेट सफल हो जाए और टैलेंट पूल हर शिफ्ट में इक्वल रहे, जिससे नॉर्मलाइजेशन इंप्लीमेंट करने में दिक्कत ना आए। तो पहले भी कई बार ऐसी चीज़ें हमने करी हैं कि चीज़ों को रोकने की कोशिश करी है कि चीज़ें बिगड़े ना, उससे पहले उसे सुधार ले में लाया जाए, और ssc ने हमेशा इसके लिए एक्टिव कदम उठाए हैं, ठीक है। उन्होंने भी जहां भी उन्हें लगा है कि हाँ इंप्रूवमेंट की जा सकती है, वो टाइमली इंप्रूवमेंट कर भी रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल ही आंख बंद कर ली उन्होंने, कान बंद कर लिया, सुन ही नहीं रहे, वो सुन रहे हैं आप लोगों की, राइट। पहले भी दो तीन बार सुन चुके हैं, आगे भी अगर रिक्वेस्ट की जाए तो शायद सुन लें, ठीक है। स्कोर कार्ड के लिए हम चाहते हैं कि स्कोर कार्ड में रैंक आए, उसके लिए कैंपेन चला था। अब देखते हैं चार तारीख को cgl tier 3 का रिजल्ट आ रहा है, उसमें रैंक आती है नहीं आती, ठीक है। तो कोशिश करेंगे तो चीज़ें शायद हमारे फेवर में हो, नहीं करेंगे तो कुछ है ही नहीं। बाकी मैंने तो कोई सा एग्जाम इनमें से देना नहीं, आप लोगों ने एग्जाम देने हैं, ठीक है। मैं तो आपको पढ़ाता हूँ, एज अ मेंटर मैं आपको गाइड कर सकता हूँ कि ये ये दिक्कतें हैं, ये ये दिक्कतें हो सकती हैं, इसे ऐसे सुधारा जा सकता है, डेट्स ऑल, ठीक है। ये मेरा काम है। सो, बस इस वीडियो में आप लोगों से ही अलविदा देता हूँ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।